इस आप सभी का स्वागत है BNB News में मैं हूँ आपकी दोस्त सारा सिद्धी की आज मुंबई की PVR जू में यात्री मूवी का हुआ ट्रेलर लॉंच इस मूवी को डारेक्ट हिया है हारिश व्यास प्रेडियूस बाइ कुकू मोहन का अगर इस मूवी के कास्ट के बारे में बात की जाए तो सीमा पभा, रगुवीर यादव, जैमी लेवर, अनुराग मलहन, चाहत खन्ना अगर हम फिल्म की बात करें तो ये फिल्म एक फैमिली बेजिस पर है इस मूवी में कॉमेडी, इमोशन और थोड़ा ड्रामा भी है आईए हम आपको ले चलते हैं मुंबई के पी वियार जुभू में अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हां, कमेंट करके अपनी राय, सुझाओ, जरूर लिखके बताईएगा ता कि हमें पता चले आप किस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं हमें आपके सुझाओ का इंतिजार रहेगा आपके सुझाओ करते हैं तो जब उनने मुझे नरेग किया था है, मुझे पता है जेमी के, बिकस जो लोग कमेटी कर सकते हैं, वो एमोशन को अच्छी तरह से समझते हैं, और लोग सीरियस, मतला पोर्टरे कर सकेंगे So, he was very convinced. So, I was convinced looking at his conviction behind this character for me. So, I am thankful sir, कि आपने मेरे ये सोचा And people will see me in a different light. So, I feel very very happy. But see, this is a big moment for me, मैंने कभी अपने आपको पोस्टर पन गी देगा. But you know, there is one more question that I want to ask you and this is a bit edgy, आपको मुझे मुझे बताना है कि You know, I see so many influencers now turning actors and we have a line of them, you know, अभी पुरी लिस्ट बन गई है अभी current movies में जो हम देख रहे हैं, content creators and influencers को actors बनते हुए Is that the end game for every influencer now, कि ये करके हमें Bollywood में जाना है और acting करनी है Is that पुरीज़ आपट सारे इंफुएसर में जो जो, they are very happy with what they do. And they are very happy and they are getting a lot of success, they are getting a lot of fame and a lot of money also. And वो बहुत जादा पुशे हैं in the job that they are doing and I really respect them and appreciate Because वो जो करते हैं भो बहुत जादा हार्ड़ोर कहैं I don't think actors कर सखेंगे, because consistently content create करना उसको, you know, produce करते जाना with that kind of energy is really commendable, so respect to all influencers. But जो लोग अक्तिं में कनवर्ट कररे हैं अपने आपको, they're becoming actors, it's nice to see them on the big screen, because they deserve भी करते हैं. I think it's a great platform now, जिस पे हमें नए अक्तिंग कर पाने की एक मौका बिल रहा है, so that's what it is. Thank you so much. Anurna, पुम्हें आप से पुछना चाहती हूं, जो को कि एक्रिक्ट और ये अक्टिंग ये कैसे हो गया? मतलब अक्टिंग में छखके चुदा रहे हैं, ये अक्रिक्ट में चुच कर रहे हैं, कि आप बहुत अच्छा कियू रहे हैं, जिसे कैसे मिक्सों रहे हैं तूनु चीसे? मैं ट्राइ कर रहा हूँ, यहां पी चपके चुपके चुडाँ दूदाइटार। हाँ, लग रहा है यह बता है, हरीशी बता है बोसारी बता है, चाहिए रहा है वह लेके एक्षिन थे बुल्दी थारा एक दिनका चीजा ने थारा। मेरी दादी के साथ बैचके मेर मुवू लेक्से की। यह जब स्क्रिप्स करें प़ा साहई, हुफ़ी लगा वे उठकर है, कि आ रिटेशिधर भी रोला है। this is what exactly and like I really want masses to see me चै थोड़ा बहुत भी देखे हैं, जादा भी देखे हैं and hopefully they love me That's amazing, you know, ये जो आपने कहा, जो खुकुझी ने पहले भी कहा था कि हम अपने परिवाल वादों के साफ में बैट बेट के कुछ देख तो पाएं we all agree that entertainment has now reached our mobile phones but that doesn't mean कि हम सभी नों को इंडिविजुली देखना आपने मॉबाइल फॉन में ही जरूरी है we've lost the entire fun of शाम को आठ बजे बैट करके सब मिल करके टीवी पर कुछ देख रहे हैं या फिर वीकें पर मिल करके किसी फिल्म के लिए जा रहे हैं so I think that is what this film is bringing back, very rightly said all the best for the project though I hope कि इसके आगे वी बहुत अपी लंभी लिस्ट बनना बाकी है hopefully in the next few months we'll see something oh something is in the pipeline already yes it is that's lovely all the best for that Chahad we've seen you doing some big roles on television and we've also seen you cracking some great roles in movies so what made you choose Yathri's like hi thank you so much for everybody for coming here firstly and exactly what Agraak said that you know I wanted to do something which I can watch it with my daughters yeah I have daughters and my family and there's so much of drama so much of content happening here where you see some of the crime you know erotic what not but then is that a feel-good factor when you leave the theater does that give you a feel-good feeling for me no I like to watch this kind of genre this is like my genre and when I got an offer of something which I like to watch I was like I'm gonna grab it why not so even if I had a small character I was like it's okay this is where I see myself so there is no way I would have given a second thought kia baat hai so basically we have to thank Kuku ji and Harish for bringing this beautiful film to all of us which looks like it's a wholesome family entertainer and with this I open the floor for questions any questions that the media has can we pass the mics please ok ok ok